आज जो है बहुत बड़ा भूकंप आया है। बीते 100 वर्षों में इसे दुनिया का सबसे बड़ा भूकंप कहा जा रहा है और Turkey और Syria में भूकंप से बहुत जबरदस्त तबाही हुई है। Turkey का एपिसेंटर, इस भूकंप का जो एपिसेंटर है वो Turkey का गाजियाटेप शहर था और रिक्टर स्केल पर इस भूकंप की तीव्रता 7.8 थी। इसे काफी तेज, काफी तीव्र भूकंप माना जाएगा। 7.8 की जो तीव्रता है ये बहुत अधिक मानी जाती है भूकंप के मामले में। और भूकंप इतना तेज था कि लेबनान और इजराइल तक इसका असर हुआ, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है Turkey में। यूनाइटेड स्टेट्स जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक पिछले 100 वर्षों में ये सबसे बड़ा भूकंप है और इस भूकंप से Turkey के 10 बड़े शहर पूरी तरह से तबाह हो गए हैं। तस्वीरें हम साथ-साथ आपको दिखाते जा रहे हैं। Turkey के स्थानीय समय के मुताबिक भूकंप लगभग सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर आया। अब आप कल्पना कीजिए, सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर हमारे ही देश में क्या ज्यादातर लोग सो रहे होते हैं, नींद में थे लोग, गहरी नींद में थे और अचानक से यह भूकंप आया। मकान गिरने शुरू हो गए, छतें गिरनी शुरू हो गईं और ज्यादातर लोग उस समय सो रहे थे, इसलिए जान बचाने के लिए वो ना तो घरों से बाहर निकल पाए, ना कहीं भाग पाए, ना ही अपना कोई और बचाव का इंतजाम कर पाए। सोते सोते ही मकान गिर गए लोगों के और बड़ी संख्या में लोग मलबे के नीचे दबे हुए हैं। अभी तक के आंकड़ों के मुताबिक भूकंप से Turkey के 10 शहरों में लगभग 2000 से ज्यादा बिल्डिंग्स गिर चुकी हैं, नष्ट हो चुकी हैं और वहां के स्थानीय मीडिया के मुताबिक लगभग 2000 लोगों की मौत अब तक हो चुकी है और 10,000 से ज्यादा लोग इसमें घायल हुए हैं। तस्वीरें बहुत ही विचलित कर देने वाली हैं, इसलिए हम आपको यह भी आज चेतावनी दे रहे हैं पहले ही कि ये तस्वीरें आपको विचलित भी कर सकती हैं। Turkey में पहला भूकंप चार बजकर सत्रह मिनट पर आया, जिसके बा-, जिसके बारे में हमने अभी आपको बताया, और उसके बाद शाम के 7 बजे तक लगभग 78 छोटे-छोटे भूकंप के झटके आते रहे, जिनमें से 3 भूकंप के तीव्रता रिक्टर स्केल पर 7 पॉइंट से ज्यादा थे। कई बार पहला भूकंप आने के बाद कम तीव्रता वाले दूसरे और भी भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं, उन्हें हम आफ्टर शॉक कहते हैं। आफ्टर शॉक की वजह से राहत और बचाव कार्यों में बहुत मुश्किलें आ रही हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि एक के बाद एक तीन बड़े भूकंप आए हैं और इसके अलावा आफ्टर शॉक्स भी लगातार दिन भर आते रहे। मकानों और बड़ी बड़ी इमारतों के ढहने की ऐसी तस्वीरें शायद आपने इससे पहले कभी नहीं देखी होंगी। और भूकंप के तगड़े झटके कैसे बड़ी बड़ी इमारतों को ताश के पत्ते की तरह जमीन पर गिरा देते हैं, आज आप देखिए। भूकंप के बाद Turkey के 10 बड़े शहरों में आपातकाल लगा दिया गया है। पूरे Turkey में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। स्कूल और कॉलेज एक हफ्ते के लिए बंद कर दिए गए हैं। Turkey के राष्ट्रपति अर्दोआन ने बयान जारी करके कहा है कि यह देश की इतिहास की सबसे बड़ी तबाही है।